नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आपका स्वागत है। देखिए दोस्तों, एक बड़ी breaking news आ रही है कि झारखंड में जो है दोस्तों फिर से एक सप्ताह लॉकडाउन बढ़ेगा। जी हाँ दोस्तों, यह CM की तरफ से ऐलान है दोस्तों कि झारखंड में एक सप्ताह फिर से लॉकडाउन बढ़ सकती है। जी हाँ, और दोस्तों इससे पहले जो है कुछ दिन पहले ही हेमंत सोरेन बोल चुके थे कि तीन तारीख तक ही जो है लॉकडाउन का वैलिडिटी है दोस्तों। E-pass जो है तीन तारीख तक ही बनेगा। हम वीडियो भी अपलोड किए थे दोस्तों, लेकिन सरकार का निर्णय बदल चुका है दोस्तों। अब झारखंड में फिर से जो है लॉकडाउन बढ़ाने की आ, मतलब सरकार लग गए हैं तैयारी में, और दोस्तों एक सप्ताह जो है लॉकडाउन बढ़ने की उम्मीद है। जी हाँ दोस्तों, चलिए न्यूज़ हम आपको पूरा बताते हैं दोस्तों क्या न्यूज़ है। तो पूरा मैं वीडियो में आप लोग बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। देखिए दोस्तों, खबर लेटेस्ट है दोस्तों, अभी का न्यूज़ है दोस्तों कि एक एक हफ्ता और बढ़ सकता है झारखंड में लॉकडाउन, जाने बड़ी वजह। देखिए दोस्तों, 31मई का न्यूज़ है दोस्तों, आज यानी आज दोस्तों, तो पूरा न्यूज़ हम आपको बताते हैं। देखिए झारखंड में जो है लॉकडाउन अगेन E-pass सिस्टम को हटाकर झारखंड में लॉकडाउन एक हफ्ते के लिए बढ़ाया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, E-pass आप बनाने का ज़रूरत नहीं है, लेकिन लॉकडाउन जो है बढ़ेगा। संभव है कि 10 जून सुबह छः बजे तक एक बार फिर से जो है राज्य में स्वस्थ सुरक्षा सप्ताह को विस्तृत कर दिया जाए। इसके पीछे बड़ी वजह है कि कोरोना महामारी के फैलाव को लेकर कई रिस्क नहीं लेना चाहते हैं मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कल मंगलवार 1 जून को आपदा प्रबंधन की हाई लेवल मीटिंग के बाद लॉकडाउन के को लेकर जो है एक बड़ा ऐलान कर सकते हैं कि अभी झारखंड में जो है 3 जून तक जो है लॉकडाउन लगाया गया है। सरकार की माने तो CM हेमंत जो है ताबड़तोड़ फैसले से कोरोना वायरस संक्रमण काबू में है, लेकिन स्वास्थ्य विभाग और आपदा प्रबंधन विभाग अभी भी कोरोना वायरस संक्रमण की तीसरी लहर से निपटने की तैयारी में जुट गए हैं। ऐसे में कमबोश छोटी बड़ी बंदिशों के साथ कम से कम एक सप्ताह के लिए जो है झारखंड में लॉकडाउन को आगे बढ़ाया जा सकता है। E-pass की व्यवस्था जो है वापस लेते हुए सरकार की ओर से इस दौरान जेल जिलों में आवागमन, दुकानों, मॉल आदि खोलने संबंधी तमाम छूट दी जा सकती है। ठीक है दोस्तों, छूट दी जा सकती है, लॉक लेकिन लॉकडाउन का पालन करना आप लोगों के लिए ज़रूरी है। आगे देखते हैं कि कोरोना से निपटने की फुल प्रूफ तैयारी में जुटी है सरकार। सूत्रों पर भरोसा करें तो कोरोना संक्रमण के काबू हालात और ताज़ा सूरत ए हाल को देखते हुए झारखंड में जो है लॉकडाउन जल्द हटेगा, लेकिन कोरोना की तीसरी लहर से निपटने के लिए अभी भी सावधान रहना जरूरी है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी कहा कि कोरोना संक्रमण पर काबू पाने के लिए हर संभव प्रयास किया जा रहा है, ज़रूरत पड़ने पर कड़े फैसले भी लिए जा जा सकते हैं। सरकार के देखिए आगे है कि सरकार के सूत्र बता रहे हैं कि कोरोना की चेन टूटती ही CM हेमंत जनता को राहत देने के मूड में है। ऐसे में कुछ चौवालीस एक सौ चौवालीस धारा को आगे भी जारी रखा जा सकता है।
बहरहाल झारखंड में लॉकडाउन बढ़ाने या फिर हटाने पर आखिरी फैसला एक जून को होगी। दूसरी तरफ राज्य में कोरोना संक्रमण की तेजी से घटते मामले को देखकर आम जनमानस फौरी तौर पर जो है राहत की उम्मीद कर रहा है। ऐसे संभावना जताई जा रही है कि लॉकडाउन अब नहीं बढ़ेगा, लेकिन गांव में संक्रमण से बचने के लिए सरकार जो है कड़े कदम उठा सकती है। और 30 मई तक जो है देखिए आंकड़े के हिसाब से झारखंड में कोरोना पॉजिटिव रेट एक फीसदी से नीचे पहुंच गई है। यानी दोस्तों अब झारखंड में जो है संक्रमण की संख्या घट रही है, लेकिन लॉकडाउन फिर से लगने की उम्मीद है ताकि पूरी तरह से जो है ख़त्म हो जाए। तो ये सरकार बहुत अच्छे फैसले ले रहे हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों चैनल के लिए ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। धन्यवाद।